नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने channel JK student point updates में। आज की वीडियो में बात करेंगे फर्स्ट सेमेस्टर के एग्जाम के बारे में। आपको बता दें कि जम्मू यूनिवर्सिटी हो या क्लस्टर यूनिवर्सिटी हो, उनके अंडर तमाम जितने भी फर्स्ट सेमेस्टर के students हैं उन सभी के एग्जाम जो है वो ऑनलाइन होने हैं according to notification. Cluster university का नोटिफिकेशन कल की मीटिंग में जो आप लोगों को बता दिया कि क्लस्टर यूनिवर्सिटी के अंडर तमाम जितने भी फर्स्ट सेमेस्टर के students हैं उन सभी के एग्जाम ऑनलाइन तरीके से होंगे, अपने घर से बैठकर एग्जाम होंगे। Online Exam आप लोगों को कैसे देने हैं इस वीडियो में आपको बताने वाले हैं step to step, इसलिए इस वीडियो को देखो और अपने दोस्तों को इस चैनल के बारे में बताएं ताकि उन्हें भी एग्जाम के टाइम कोई दिक्कत ना हो। आपको क्लेरिफाई करवा दें कि जम्मू यूनिवर्सिटी का नोटिस भी सात तारीख आ गया है। जम्मू यूनिवर्सिटी ने भी साफ साफ यही कहा है और दोनों जो है जो ऑनलाइन लिंक सिस्टम आप लोगों के Online Exam होंगे। काफ़ी बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने कभी Online Exam नहीं दिए हैं, क्योंकि जस्ट वो ट्वेल्थ करके अभी कॉलेज में एडमिशन लिया और कॉलेज में एडमिशन लेते ही स्कूल कॉलेज कोविड के दौर में बंद हो गए। उसके बाद उन्होंने ऑनलाइन क्लासेस लगाई, उसके मद्देनज़र आप लोगों के जो एग्ज़ाम है वो ऑनलाइन तरीके से ही कंडक्ट कराने जा रही है जम्मू यूनिवर्सिटी और क्लस्टर यूनिवर्सिटी। आपको किस तरह से एग्ज़ाम देने हैं, किस तरह से आप लोगों को Online Exam देना है, step to step बताने वाले हैं, क्योंकि काफ़ी बच्चे जो है वो डिसएलिजिबिलिटी आते हैं। इसका मतलब है कि काफ़ी बच्चे जो है वो फेल आते हैं Online Exam में भी, क्योंकि वह प्रॉपर तरीके से टाइम की पीडीएफ अपलोड नहीं कर सकते, टाइम पीडीएफ बनाना नहीं आती बच्चों को, नेम नहीं लिख रहे थे, क्योंकि इंस्ट्रक्शन होती है दोस्तों। क्या इंस्ट्रक्शन थी पिछली बार, अभी आन इस बार की इंस्ट्रक्शन आई नहीं है। इस बार की इंस्ट्रक्शन जो होगी वो डेट शीट पर आएगी जब आपकी डेट शीट आएगी। बट हम आपको पहले ही बता रहे हैं जो पिछले बार पिछले साल जो Online Exam दिए थे बच्चों ने, बच्चों ने कैसे दिए थे वो इस वीडियो में बताने वाले हैं। अगर कुछ मॉडिफिकेशन लाती है जम्मू यूनिवर्सिटी या क्लस्टर यूनिवर्सिटी, कुछ और एक्स्ट्रा गाइडलाइंस लाती है तो हम आपको वो अलग टाइम का बताएंगे। बट पहले आपको छोटा मोटा हिंट दे देते हैं कि पिछली बार जो पीडीएफ दी वो कैसे अपलोड की गई थी, किस तरह से पिछली बार बच्चों ने Online Exam दिए थे। ये सिर्फ फर्स्ट सेमेस्टर के बच्चों के लिए वीडियो है, बाकी थर्ड और फिफ्थ वालों के लिए नहीं है। इसलिए आपको बता दें कि आपकी डेट शीट्स आने वाली है, डेट शीट्स में लिखा होगा और डेट शीट के नीचे इंस्ट्रक्शन दी होगी। बट पिछली बार कैसे अपलोड की थी बच्चों ने, और साथ में जम्मू यूनिवर्सिटी ने एक बड़ा नोटिस जो निकाला था उसमें भी कुछ आंसर स्क्रिप्ट के बारे में जहां पर कुछ ना कुछ उन्होंने बोला हुआ है कि आप लोगों को कैसे सबमिट करवानी है। सबसे पहले आप लोगों को क्या करना है, सबसे पहले आप लोगों को जाना है मार्केट में। मार्केट से आप लोगों को क्या लेके आना है, असाइनमेंट वाले पेज। कैसे पेज होते हैं वो, ये वीडियो लंबा रहेगा दस से बारह मिनट्स का, इसलिए हमारा इंस्टाग्राम पेज फॉलो कर लो दोस्तों। जे वाली फोटो लगाई है, JK Student Point के नाम से है। मैंने कल ही फर्स्ट सेमेस्टर वालों के अलग से वीडियो बनाई थी, आप लोगों ने देखी भी होगी, लगभग एक हज़ार के आसपास बंदे देख रहे हैं, नोटिफिकेशन वगैरह बात करी थी। बट उसमें आपको डोगरी वाला चैनल मैंने दिखाया था, आप लोग सब्सक्राइब नहीं करते, कैसे बंदे हो, एक हज़ार व्यूज़ आ रहे हैं उस वीडियो के, तो मेरे डोगरी चैनल ब्लॉगिंग चैनल को सपोर्ट नहीं कर रहे हो, क्या गल होगी आपको, अभी भी खुश नहीं हो Online Exam को लेकर। बट आप लोगों को बता दें कि Online Exam का मसला भी बन सकता है।
जो वीडियो थोड़ा सा लंबा हो सकता है बट आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट रहेगा। आपको बता दें कि पिछली बार पता क्या हुआ था, पिछली बार जब बच्चों ने Online Exam दिए थे तो उन्हें सबसे पहले आप लोगों को अपने College के व्हाट्सएप ग्रुप में इंटर करना होगा। तमाम बच्चे व्हाट्सएप ग्रुप में जुड़े होंगे। सभी College को इंस्ट्रक्शन जो है वो जम्मू यूनिवर्सिटी ने ऑलरेडी दे दी है कि फर्स्ट सेमेस्टर और क्लस्टर को भी इंस्ट्रक्शन आप मिल जाएगी। सबसे पहले आप लोगों के College के व्हाट्सएप ग्रुप में आपको ज्वाइन करना होगा। College में व्हाट्सएप ग्रुप वाले College वाले आपको रोल नंबर देंगे। रोल नंबर आप अपने College में जाकर भी ले आ सकते हैं, बट College वाले भी आप लोगों को देते थे। उस कोविड के दौर में जब पिछली बार एग्ज़ाम हुए थे 2021 में, तो तब कोरोना बहुत ज़्यादा था, उसके चलते College के आपके रोल नंबर व्हाट्सएप में ही मिल गए थे, बट अभी कोविड नहीं है, शायद आपको College से ही रोल नंबर मिल जाएंगे। उसके बाद आप लोगों को College online examination effect यानी कि पिछली बार उनतीस अप्रैल से शुरू हुए थे। All students are directed to join the group, यानी कि उन्हें सभी बोला गया था कि जल्दी से आप लोग College के व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करें, आप लोगों को College के ग्रुप ज्वाइन करने पड़ेंगे। आपके कंसर्न टीचर आप लोगों को क्वेश्चन पेपर जो है वो व्हाट्सएप पर सेंड करेंगे। पेज कौन से लेने हैं, ए फोर साइज़ के पेपर, जो कोरे पेज होते हैं ना, ए फोर साइज़ के दो, एक दो पैकेट आप लोगों को अपने घर में रख लेने हैं अभी से ही। और जो आपकी स्टेशनरी की शॉप होती है, बुक्स वाली शॉप, वहाँ पे जाके आप लोगों को ए फोर साइज़ के पेपर लेके आ जाना है। अभी लेके आना जाना है फर्स्ट और फर्स्ट सेमेस्टर वाले, जम्मू यूनिवर्सिटी से भी और क्लस्टर के भी बच्चे, उनको आ, एक आपको आएगा लिंक आएगा व्हाट्सएप पर, आपको एक पीडीएफ ऐप डाउनलोड कर लेना है अपने मोबाइल में, पीडीएफ ऐप डाउनलोड कर लेना है। और students, अगर आपको बता दें कि any student who fail to upload the answer sheet, पिछली बार ऐसा आया था कि जो स्टूडेंट फेल हो जाएगा आंसर शीट दस मिनट यानी कि लिंक बंद होने से, आपको बता दें कि आपको पेपर जब आएगा ना व्हाट्सएप पर पूरा टाइम मिलेगा, डेढ़ घंटा दो घंटे पता नहीं कितना मिलता है, अब आपको जितना टाइम उस पर लिखा होगा वो टाइम मिलेगा और टाइम के अंदर ही आपको पीडीएफ बना के पेपर लिख के पीडीएफ बना के अपलोड करनी है। अगर आप लोग टाइम की अपलोड नहीं कर पाओगे तो जो लिंक होगा वो लिंक उड़ जाएगा, लिंक जो है वो बंद हो जाएगा, फिर आप फेल हो जाओगे। इसलिए अलर्ट होना बहुत ज़रूरी है। उसके बाद आप लोगों को ना जो शीट पेपर लिखने हैं उन सभी को संभाल के रखना है और उन सभी आंसर शीट जो होंगी उन सभी को College में जमा करवाना है। शीट कैसी होंगी ये आपको दिखाने वाला हूँ। इस तरह का लिंक आएगा आपको, ये है, इस तरह का लिंक आएगा आपको व्हाट्सएप पर, ये ये इस तरह का, इस पर आप लोग क्लिक करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुल के आएगा। ये आदर्श यूनिवर्सिटी का मैंने लिया हुआ है पिछली बार। ये इस तरह का क्लिक हर आ क्वेश्चन पेपर, आपको क्वेश्चन पेपर पर क्लिक कर देना है। क्वेश्चन पेपर क्लिक करके बाद इस तरह का क्वेश्चन पेपर खुलेगा। ये किसी और यूनिवर्सिटी का इस तरह का पेपर क्वेश्चन खुलेगा, जैसे what is your understand. और आपको जैसे ये है, ये पेज पर लिख, ये क्वेश्चन है, जल्दी से आप लोगों को बुक से खोल कर या नेट से या कहीं से भी आपको ढूंढ ढांड के ये क्वेश्चन लिखना है। टाइम स्टार्ट हो जाएगा जब आप लोग लिंक ओपन करोगे। जैसे सकते हैं इस तरह का आप लोगों को ये कोरे पेज होते हैं बहुत लिखने हैं। इधर यूनिवर्सिटी इलाहाबाद लिखा है बट आपको लिखना है यूनिवर्सिटी ऑफ जम्मू।
पहले पेज पर फिर student name, father name, subject, roll number, enrolment number, name of exam, date date of date, paper number, paper code और टोटल नंबर ऑफ़ पेज कितने यूज़ किए। तरतालीस पेज किए थे इसने, ये पता नहीं कौन सा सब्जेक्ट है, इस तरह से लिखना है। ये इन्होंने कोरे पेज लिखा है, बट आपको लाइन वाले या कोरे पेज वो आपको आपके कॉलेज वाले बता देंगे। ये हर पेज पर आपको नाम लिखना है, क्लास लिखनी है, सब्जेक्ट लिखना है, पेपर नंबर लिखना है। पिछली बार जम्मू यूनिवर्सिटी ने बोला था कि एक साइड पर लिखना है, बट आप इन्होंने सेंटर में लिखा है। आपकी इंस्ट्रक्शन जब आएगी हम आपको बता देंगे। इस तरह से पेज बनेंगे, इस तरह से पेज लिखने आपको। पेज लिखने के बाद सभी जो पेज होंगे उन सभी को आपको सीधी पीडीएफ बनानी है। एक डॉक्यूमेंट स्कैनर आप लोगों का हो ऐप है, डॉक्यूमेंट स्कैनर ऐप, उस उससे आपको क्लिक करने हैं, साथ साथ में क्लिक होते जाएँगे, पीडीएफ बन जाएगी। पीडीएफ बनने के बाद आप लोगों को जब सेट डॉक्यूमेंट नेम पर लिखना है, न्यू डॉक्यूमेंट जो भी होगा इस तरह से। फिर आप लोगों को कैसे बनानी है, सेट डॉक्यूमेंट नेम में लिखना है ए यू, उन्होंने लिखा ए यू मतलब इलाहाबाद यूनिवर्सिटी, आप लोग लिखना है जे यू, अगर आप क्लस्टर के हो तो सी एल यू, और आपको फिर अपना रोल नंबर और कोड लिखना है सब्जेक्ट का। इनका कोड था आपका अलग से होगा, आपका होगा जूजी पता नहीं जो भी होता है, फाइव जीरो सिक्स या वन जीरो वन होगा आपका। फिर उसके बाद इस तरह का पीडीएफ बनेगा, जैसे ये पड़ा बना हुआ है, इस तरह का पीडीएफ बनेगा। और पीडीएफ करके आपको सेव एज अ पीडीएफ कर लेना है। सेव देखें आप लोग, ये लिखा हुआ compress size watermark share, save कर देना। इससे सेव करने के बाद आप लोगों को शेयर का ऑप्शन आएगा। ये देख सकते हैं, काफ़ी दिक्कत होती है दोस्तों, इतना आसान नहीं वीडियोस बनाना, आप लोग लाइक नहीं करते। मैंने एक काम आपको बोला कि आप लोग मेरे ब्लॉगिंग वाला चैनल शेयर करो, आप लोग वो नहीं कर पा रहे, पता नहीं क्या दिक्कत हो रही, काफ़ी परेशानी सामने होती है दोस्तों। कोई भी यूट्यूब चैनल पर इस तरह का अपडेट नहीं दे रहा होगा और हम कोशिश करेंगे। इसके बाद जब आपका पीडीएफ सेव हो जाएगा, उसके बाद आप लोगों को ये शिफ्ट वगैरह लिखी होंगी, अलग से आएगा। काफ़ी टफ सिस्टम है दोस्तों, इतना आसान नहीं Online Exam देना। उसके बाद इनरोलमेंट नंबर यहाँ पर सेव करना है, आप लोग जैसे ही करेंगे तो आपका ये पूरा डाटा आ जाएगा। और बाकी जैसे जैसे आप लोगों को सिस्टम, बाकी हम आपको बता देंगे, जैसे आप लोगों को एक ट्रायल भी आएगा जम्मू यूनिवर्सिटी की तरफ से, ऐसे सेव करके आप लोगों को पीडीएफ जब सेव हो जाएगी तो आपको अपने कॉलेज वाले उसी लिंक पर सबमिट कर देनी है टाइम के अंदर ही। बाकी जब आप सबमिट कर देंगे उसके बाद आप लोगों को जो पेज आपके बचे होंगे, जब पेज तो घर में ही रह जाएंगे ना, आप लोग पीडीएफ फ़ोटो सेंड करेंगे कॉलेज वालों को, फिर उन पेज को उठा के आप लोगों को का एक फ़ाइल में सबमिट अटैच करके आपको अपनी फ़ाइल जो है वो कॉलेज में सबमिट करवानी पड़ेगी। ये हो गया आपके ऑनलाइन पेपर, ये हो गया। अगर दोस्तों आपको बता दें कि पिछली बार हुआ था कि पिछली बार उन्होंने कुछ नहीं बोला था कि आप नकल मार सकते हैं, कहीं से भी आप लोग लिख कर सबमिट करवा सकते हैं। पिछली बार फर्स्ट के, थर्ड के, फिफ्थ के सारे के ऑनलाइन हुए थे, बट इस बार आपको बता दें कि फर्स्ट के ही ऑनलाइन का ऑप्शन आया है, तो आपके लिए गुड अपॉर्चुनिटी है।
अगर आपके जब डेट शीट में लिखा होगा कि आप नकल वगैरह नहीं मार सकते तो फिर भी आप लोगों को क्या करना है, आपको थोड़ा बहुत अपना बुक से कैसे लिखना, ज़रूरी नहीं कि आप लोग को बुक से ए टू जेड ही उतार लेना है, कॉपी टू कॉपी करना, ऐसा नहीं करना। आपको क्या करना है, आपको थोड़ा सा अपने से बनाकर लिखना है, थोड़ा आगे पीछे करके। फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन पेपर आया, क्वेश्चन फॉर एग्जांपल आपका एजुकेशन आया, व्हाट इज़ एजुकेशन, आपको ये नहीं कि आपने एजुकेशन की वही डेफिनेशन जो रटी हुई है वही डाल देनी, नहीं, आपको थोड़ा सा आगे पीछे घुमा के एक दो लाइन आगे पीछे से उठा के मिक्स करके लिखना है, ताकि एग्जामिनर को पता ना चले कि इसने बुक से लिखा है, खुद लर्न किया है। क्योंकि आपको बता दें कि इस बी एड वालों के एग्ज़ाम हुए थे तो उन्होंने उन्हें बोला था कि आप लोग ना ही बुक से देख सकते हैं ना ही नेट से। काफ़ी बच्चे बोलेंगे कि उन्हें कैसे पता चलेगा कि आपने बुक से लिखा या नेट से लिखा। एग्जामिनर एक मिनट में पहचान जाएगा, क्योंकि उन्हें उनके पास भी बुक होती है, उनके पास भी गूगल होता है, वो भी गूगल से सर्च करेंगे और सामने दिख जाएगी कि आपने सेम कॉपी टू कॉपी लिखा हुआ है। फिर आप लोगों के मार्क्स भी कट सकते हैं और आप लोगों की आप लोग फेल भी हो सकते हैं अगर आप लोग उसके जो उस नोटिफिकेशन के मुताबिक काम करेंगे। बट अभी आपको जो ट्रायल है, अभी आपकी डिटेल नोटिफिकेशन नहीं आई, अभी आप लोगों को इंस्ट्रक्शन नहीं आई, अभी आप लोगों की डेट शीट नहीं आई, बट आप लोगों को एक आइडिया हमने पहले ही दे दिया दस मिनट्स की वीडियो में। और वीडियो ये इंस्ट्रक्शन आई थी पिछली बार कि देख सकते हैं इंस्ट्रक्शन के मुताबिक यहाँ पर उन्होंने the candidate are required write A four size paper and must write name, class, roll number, examination roll number and signature top of each sheet. The link of the Google paper from the circulator where the candidate are required to upload the soft copy of the answer sheet at the time of complete of paper. Any student who fail to upload the answer sheet in 10 minutes from the closure of exam, they will be treated as a defaulter and answer sheet will be treated as cancel. जो फेल हो जाएगा टाइम के अंदर वो कैंसिल कर दिया जाएगा। The hard copy of the answer sheet attempt to online mode with the submitted within the two day of the last date of exam. यानी कि जो हार्ड कॉपी होती है, मतलब जो के पेज होते हैं वो आपको जब आपका एग्ज़ाम कंप्लीट हो जाएंगे उसके दो या तीन दिन के बाद आपको कॉलेज में सबमिट करवानी होती है। इसके बारे में इंस्ट्रक्शन आएगी, क्वेश्चन पेपर कितने नंबर का होगा, कितने पेज का होगा, कौन कितने क्वेश्चन आएंगे वो आपको उसमें लिखा होगा। मार्कम अपडेट्स करना है, लगातार चैनल से जुड़े रहें और इस वीडियो को शेयर जरूर करें अपने क्लासमेट के साथ। किसी दूर दराज के बच्चे जो हैं जो नहीं पता चल पाएगा, बेचारा कोई फेल हो जाएगा जो ऐसा होगा, इसलिए आप लोग चैनल को शेयर करें, सब्सक्राइब करें, सपोर्ट करें, हमारे इंस्टाग्राम को भी फॉलो करें लगातार, और ताकि आप लोगों को फ्यूचर में काफ़ी बेनिफिट्स मिलेगा इस चैनल से। ज़रूरी नहीं है कि आप लोगों को सिर्फ कॉलेज की अपडेट्स मिलेगी, यहाँ पर सरकारी नौकरियों के related information, Indian army, paramilitary forces, civil job, आप लोग कल को टीचर्स की जो एमए करनी है, पीजी करनी है, जो भी तमाम हाई कोर्सेज करने हैं आप लोगों को, उन सभी की डिटेल जानी जानकारी JK Student Point कवर करेगा और लगातार पीछे कुछ सालों से करते आ रहे हैं। ऑल द बेस्ट. इस वीडियो को शेयर करना है दोस्तों, लगभग इधर नहीं रहने देना, काफ़ी बच्चे शेयर नहीं कर रहे हैं आगे पीछे। आप लोग अपने व्हाट्सएप, अपने कॉलेज के ग्रुप्स में या आप लोगों के अपने जो बनाए हुए हैं सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म, आप लोग व्हाट्सएप में लिंक लगा सकते हैं स्टोरी के जरिए या किसी लेवल पर भी आप लोग शेयर कर सकते हैं।
Thanks for support में, जिस तरह से सपोर्ट करेंगे हम आपकी मदद करते रहेंगे। और काफ़ी खुश हैं बच्चे फर्स्ट सेमेस्टर्स के, क्योंकि अगर ऑफलाइन हो जाते पेपर तो आप लोग उड़ जाते, क्योंकि फर्स्ट सेमेस्टर्स में ही जम्मू यूनिवर्सिटी के अंडर हज़ार में से सिर्फ 300 बच्चे पास होते हैं, तो सारे फेल होते हैं। ऑनलाइन पेपर में दोस्तों, ऑनलाइन पेपर में हज़ार में से 800 बच्चे पास होते हैं, कोई 200 बड़ी मुश्किल से फेल होते हैं, जो जिनको नाम जिन जो जिन बिल्कुल ही नहीं ध्यान देते हैं पेपरों की तरफ, वही फेल होता है। अदरवाइज़ ऑनलाइन पेपर में सारे पास होते हैं। हमने पीछे वाले रिजल्ट देखे हैं, क्योंकि पिछली बार फर्स्ट सेमेस्टर्स का थर्ड में और फिफ्थ के जो ऑनलाइन पेपर हुए थे उन सभी के बच्चे पास हुए हैं, अच्छे मार्क्स अस्सी अस्सी परसेंट नब्बे नब्बे परसेंट आए हैं। और आपके भी इस तरह के आएंगे, बट आप थोड़ा सा जो है वो ध्यान रखेंगे तो, अदरवाइज़ दोस्तों उड़ भी जाते हैं ऑनलाइन पेपर में भी।